बनारस के श्री शंकर प्रसाद व्यास कच्ची आश्रम में अपने कमरे में बैठे थे और वहां फलों की चर्चा हो रही थी। वे इस संबंध में यूं ही कह बैठे कि बाबा की कृपा से सभी कुछ खाने को मिला, पर मौसमी फल आम के दर्शन नहीं हुए। इसके कुछ समय बाद ही वे मंदिर परिसर में आए जहां बाबा अपनी कुटिया में विराजमान थे। इन्हें देखते ही बाबा बोल उठे, आम खाने को नहीं मिला। आप बाबा की बात सुनकर लज्जित हुए और चुपचाप उनके पास बैठ गए। थोड़ी ही देर में एक भक्त एक टोकरी आम लेकर बाबा के सामने उपस्थित हुआ और उसने वो टोकरी बाबा को अर्पित की। उन्होंने पास में खड़े एक परिकर से उस टोकरी को व्यास जी के कमरे में पहुंचाने को कहा। व्यास जी हाथ जोड़े विनम्र भाव से निवेदन करने लगे, बाबा मैं अपने कमरे में आम की बात बिना मतलब कर रहा था, अब इतने आमों का मैं क्या करूंगा। ऐसा कहकर उन्होंने थोड़े आम उस टोकरी से निकालकर अपने हाथों में ले लिए। बाबा उन्हें देख मुस्कराते रहे।